नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, कल आप लोगों को तुला राशि वाले जातकों के कुंडली में इस समय ग्यारहवें भाव में विशेष रूप से चंद्रमा का गोचर हो रहा है और आपके जीवन में आपको दो बड़े महत्वपूर्ण खुशखबरी की प्राप्ति होने वाली है। आपके जीवन के सारी समस्याओं से, दुख तकलीफों से और कई प्रकार के कष्टों से आपको छुटकारा भी मिलने वाला है, जिनके कारण आप अपने समाज में अपनी एक अलग से भी अलग पहचान बनाने वाले हैं और आपको सामाजिक पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी करने के मौके भी प्राप्त होने वाले हैं। आपको बताएंगे किस प्रकार से आपके जीवन में खुशियां आएंगी और किस प्रकार दुख तकलीफों से और समस्याओं से छुटकारा पाया जा सकता है। आपके जीवन में लगातार खुशियों की प्राप्ति भी किस प्रकार हो सकती हैं, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिर तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि आपकी अधूरी इच्छाएं भी अवश्य पूरी होंगी, क्योंकि आपके कुंडली में इस समय आपके ग्यारहवें भाव में चंद्रमा का गोचर हो रहा है, जो कि आपके घर परिवार में उत्साह करवा सकता है। आप अपने जीवन साथी के साथ ज्यादा से ज्यादा समय व्यतीत कर सकते हैं। जीवन में आपको अनेक प्रकार के फायदे अवश्य प्राप्त होंगे तथा आपके जीवन में आपको विशेष बड़े खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। आप एक अनुभवी लोगों के साथ दूर संचार यात्राओं पर जा सकते हैं। आपकी आमदनी में तेजी से दुगनी वृद्धि होंगी। आपको जरूरी कार्य में अनेक प्रकार के बड़े बदलाव भी देखने को मिल सकते हैं। आपके जीवन के सभी प्रकार के दुखों का अंत होंगे। आपके बिगड़े हुए कार्य भी आसानी से बनेंगे। आपको भाग्य के बलबूते अपने हर काम में लगातार सफलता को प्राप्त होंगे। आपके सोचे हुए समझे हुए कार्य भी पूरे होंगे। सरकारी काम काजों को आप कोर्ट कचहरी के मामलों से राहत मिल सकते हैं। मित्रों, यह समय आपके लिए बहुत ही उपयोगी रह सकता है, आपके लिए बहुत ही काफी ज्यादा अच्छा रह सकता है। आप अगर अविवाहित हैं तो आपको सच्चा प्यार की प्राप्ति होंगे। आप बहुत ही दिनों से जो आपने कर्जों में डूबे हैं उन सभी कर्जों से छुटकारा पा सकते हैं। आप लोगों को मित्रों के साथ मिलकर कार्य को पूरा कर सकोगे। लम्बेट के साथ यह समय बढ़िया रह सकता है। आपको कोई बड़ा ऑफर मिलने से धन लाभ हो सकते हैं। कामकाजों में आप बहुत ही बिजी होंगे और किसी खास काम के लिए परिवार के लोगों से आपको उम्मीदें हो सकती हैं। कारोबार संबंधी यात्राओं का योग रह सकता है, जिनसे आपको धन दौलत की प्राप्ति होंगे। आपके रुपए हुए या फिर आपके लूटे हुए पैसे भी आपको वापस मिल सकते हैं। मित्रों, यह समय आपके जीवन में आपको नई मिसाल को स्थापित करने में विशेष सहयोगी रह सकता है, जो आपको धन लाभ करवा सकता है। और अगर आप जीवन में कुछ बेहतरीन करने का प्रयास कर रहे हैं तो उनमें भी आपको सफलता अवश्य दिलवाएगा। आप लोगों को कोई बड़ी सफलता मिलने का संकेत मिल सकते हैं। शिक्षा संबंधित कार्य में आपको सफलता की प्राप्ति होंगी। व्यापार और नौकरी के क्षेत्र में आपको विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। साथ ही जीवन साथी के साथ प्यार का अनुभव कर सकते हैं। आपको लिए यह अनुभव आपके जीवन में हमेशा सहयोग कर सकता है। आप लोगों को सफल, सफलता और कामयाबी को हासिल करने के मौके भी प्राप्त होंगे।
आप जिस दिन का इंतजार कर रहे थे वो भी आपको पूरा हो सकता है। अचानक से बिजनेस व्यापार में आपको बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। व्यापार व्यवसाय में अच्छा मुनाफा हो सकता है। ऐसा ग्रह गोचर बता रहे हैं कि आपको जीवन साथी के साथ मिलने के नए रास्ते बनाने के मौके मिल सकते हैं और कुछ नया सीखने का मौका मिल सकता है। आपके जीवन में आप नया सीखते रहोगे और अपार सफलताओं की प्राप्ति कर सकोगे। मित्रों, व्यापार व्यवसाय में आपको अत्यधिक मुनाफे की प्राप्ति होंगी। आपके लिए समय काफी अच्छा रहेगा और जीवन की परिस्थितियों में आपका बड़ा सुधार कर सकता है। मित्रों, आप जीवन में अगर किसी नए व्यापार व्यवसाय की शुरुआत करना चाहते हैं तो उनके लिए भी आपका समय बहुत ही अच्छे रहेंगे। आर्थिक स्थितियां भी मजबूत होंगी। बार बार लगातार किया गया प्रयास आपके लिए लाभदायक सिद्ध होंगे। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, इसलिए आप लगातार कोशिश करते रहें। कार्य क्षेत्र में आपको किस्मत का आपकी किस्मत चमकने वाली हैं, आपके भाग्य के सितारे भी आपका साथ देने वाले हैं और समाज में होने वाले परिवर्तन भी आपको कुछ नया सिखा कर जाएंगे। कार्य क्षेत्र में आपको किस्मत का पूरा साथ भी अवश्य हासिल होंगे, जो आपके लिए, आपके परिवार के लिए और आपके जीवन में चल रही परेशानियों के लिए आपको छुटकारा दिलवाने में यह समय काफी सहयोग कर सकता है। आपको जीवन में पदोन्नति मिल सकती है, व्यापार व्यवसाय में बढ़ोतरी हो सकती है। तो दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि आपके जीवन में धन दौलत में बढ़ोतरी होने वाली है। कार्य क्षेत्र में विशेष बड़े अनोखे परिवर्तन हो सकते हैं तथा आप अपने व्यावसायिक और आर्थिक स्थिति में बड़ा परिवर्तन कर सकते हैं। आपके सोचे हुए कार्य भी अवश्य पूरे होंगे। आपके इज्जत में, पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होंगी। परिवार के साथ सुख समय व्यतीत कर सकते हैं और किसी महत्वपूर्ण काम काजों को करने के मौके भी आपके अवश्य हासिल होंगे। आप अपने बुद्धि विवेक से लोगों के दिल को जीतने में काफी सक्षम होंगे। लोग भी आपकी तारीफें कर सकते हैं और आपके सामाजिक पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होंगी। आर्थिक स्थिति में आपका बड़ा बदलाव हो सकता है। मित्रों, आपके जीवन में विशेष रूप से आने वाला समय बहुत ही शुभ रहेंगे और भगवान शनिदेव जी की कृपा से जीवन में आपके किस्मत खुलने वाली है। आपके अचानक से जीवन में व्यवसायिक लाभ की प्राप्ति हो सकती है। पुराने निवेशों का नतीजा भी आपको प्राप्त होंगे। पति और पत्नी के बीच झगड़े भी कम होंगे। कार्य क्षेत्र में विशेष बड़ी खुशखबरी का आगमन भी अवश्य होंगे तथा आप अपने भाग्य को पूरा बदल सकोगे। परिजनों के साथ हंसी मजाक में आपका दिन बीतेगा। राजनीतिक के क्षेत्र में आप काफी ज्यादा आशा से सफलता की प्राप्ति कर सकते हैं। संतान के प्रति भी दायित्व की प्रति होंगी। आप प्रतिस्पर्धा और कई प्रकार के क्षेत्रों में आगे रह सकते हैं। रुका हुआ कार्य भी आपका संपन्न होंगे। भाग्यवश आपको शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगी। संतान संबंधी सभी कार्य भी आपके सफल होंगे। आप दूसरों की मदद करने से आपको सुकून की प्राप्ति होंगी। वहीं आपको पिता का आशीर्वाद मिल सकता है। उच्च अधिकारियों की कृपा से किसी बहुमूल्य वस्तु अथवा संपत्ति प्राप्ति की अभिलाषाएं भी आपके पूर्ण हो सकते हैं। आपको वाहन सुख की प्राप्ति होंगी। कार्य क्षेत्र में आपको महत्वपूर्ण बहुत परिवर्तन हो सकते हैं। आपके जीवन में हो रही परेशानी का अंत भी अवश्य होंगे। समय के साथ आप काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन कर सकते हैं। आपकी स्थिति में काफ़ी ज़्यादा विशेष बड़ा परिवर्तन होंगे। व्यावसायिक योजनाएँ भी आपकी गति कर सकती हैं। आपको वांछित परिणामों की प्राप्ति भी अवश्य होंगी। आप पुराने मित्रों के साथ मुलाकात कर सकते हैं और करोड़ों के मालिक बन सकते हैं। मित्रों, आपके जीवन में आपको विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। जो भी फैसले लेंगे वे आपके लिए काफ़ी शुभ होंगे और कार्य क्षेत्र में आपकी आमदनी में बढ़ोतरी भी अवश्य होंगी। आय के संसाधन में बढ़ोतरी होंगी। आपके जीवन की हर प्रकार की समस्याएँ भी दूर होंगी और आप अपने अध्यात्म से जुड़ने का मौका भी प्राप्त कर सकते हैं। कामकाज को लेकर आपको कई सुनहरे अवसरों की प्राप्ति भी अवश्य होने वाली है और आपके जीवन में आपको धन दौलत की प्राप्ति हो सकती है तथा आपको अपने परिवार के लोगों के साथ अच्छे समय को व्यतीत कर सकते हैं। परिवार में आपका कोई शुभ कार्य हो सकता है, नए मेहमानों का आगमन हो सकते हैं, जिनसे कि पारिवारिक जीवन में आपको व्यस्तता बनी रहेंगी। कार्य क्षेत्र में आप अपनी स्थितियों को अच्छा कर सकते हैं, आपके कामकाजों को सहारा जा सकता है। इस समय आपको करियर में आगे बढ़ने के बहुत से अच्छे अवसर मिल सकते हैं। आप अपने पैसे और अपने करियर को बेहतर बनाने के लिए उनका पूर्ण रूप से उपयोग कर सकोगे। आप बहुत ही सक्रिय रहोगे। आपके जीवन में आपको खत्म करने के मौके मिल सकते हैं। आप अपने कामों और कारोबार में तेज़ी से सफलता की ओर अग्रसर हो सकते हैं। आपको स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं को खत्म करने के मौके मिल सकते हैं। आपका मन प्रसन्न होंगे, आत्मविश्वास में वृद्धि होंगे। आपको शिक्षा और व्यापार के क्षेत्र में बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। व्यापारिक दृष्टिकोण से आपको अचानक भारी मात्रा में लाभ मिल सकता है। इनकम के क्षेत्र में बढ़ोतरी होंगे, इनकम के नए स्रोत खुल सकते हैं। पारिवारिक ज़िम्मेदारी में आपके अवश्य बढ़ोतरी होंगी। आपको मान सम्मान की प्राप्ति होंगी। आपके जीवन में पैसा ही पैसा प्राप्त होंगे। आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है, जिनसे कि पूरे परिवार में खुशी का माहौल अवश्य होंगे। परिवार में आपसे प्रेम बढ़ सकता है। शिक्षा के क्षेत्र में आपको बड़ी कामयाबी मिल सकती है। आप किसी नए कारोबार की शुरुआत कर सकते हैं।